दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक एंड Online Solution में आपका स्वागत करते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वन कार्ड के बारे में। आखिर वन कार्ड हम किस तरह से ले सकते हैं, तो सबसे पहले एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल करना होगा। जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है आपको छोटी सी जानकारी प्रोवाइड करा देता हूं। मैंने एफडी बेस के ऊपर क्रेडिट कार्ड लेने के तरीके आपको बताए थे पिछले वीडियो में, डिस्क्रिप्शन पार्ट दोस्तों जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। आज हम दोबारा 2023 के अंदर में किस तरह से वन कार्ड हम ले सकते हैं एक फ्रेश एप्लीकेशन के साथ आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड अप्लाई करके दिखाएंगे। वीडियो हमारे साथ दोस्तों बने रहे। अगर बाय the way अगर आपके सिबिल स्कोर माइनस वन में है या फिर कभी भी आपने लोन नहीं लिया है तो ऐसे में सिबिल आपका माइनस वन में होता है। दोस्तों ये है वन कार्ड जो कि आपको मिनिमम एफडी करने पे आपको एक क्रेडिट कार्ड इशू करती है किसी बैंक के साथ। लास्ट टाइम के वीडियो में आपको बताया था कि एसबीएम बैंक के साथ ये टाइप रहते हैं और उन्हीं के एसबीएम बैंक के तरफ से ये क्रेडिट कार्ड होते हैं। तो फिलहाल हमारे फोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है, हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। अभी आंखों के सामने यहाँ पर दोस्तों सारे चीजें यहाँ पर प्रक्रिया करके दिखाने वाले हैं। वीडियो में हमारे साथ दोस्तों बने रहे। गेट स्टार्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर देंगे और गेट ओटीपी के ऊपर दोस्तों क्लिक करेंगे। दिए गए नंबर पर वन टाइम पासकोड आएगा, यानी फोर डिजिट का ओटीपी कोड, और आपको इस तरह से फिल कर लेना है। अब ऐसे में आप देख सकते हैं एप्लीकेशन का इस तरह का इंटरफेस देखने को आपको मिलेगा। देख सकते हैं आपका कार्ड कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। वन कार्ड की तरफ से आपको मेटल कार्ड भी दिए जाते हैं, लेकिन ज्यादा अमाउंट एफडी करने पे ही आपको मेटल कार्ड मिलता है, अदरवाइज आपको प्लास्टिक की कार्ड दी जाती है। तो आपको यहाँ पर इंस्टेंट केवाईसी करते ही आप मिनिमम एफडी करिए और सीधे आप कार्ड का इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। वर्चुअल कार्ड भी आपको इसी ऐप के अंदर में देखने को मिल जाता है और पाँच से सात दिन के अंदर में आपका वन एफडी कार्ड आपके एड्रेस पे चला जाता है। तो सब कुछ प्रक्रिया इस वीडियो में देखेंगे किस तरह से हमें ये कार्ड मिलने वाली है। इसी तरह कोई यहाँ पर मेंबर फी नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं zero lifetime free member fee है, zero lifetime member fee यहाँ पर देख सकते हैं, किसी तरह कोई चार्जेस नहीं है। स्टार्ट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर साइन इन विथ जीमेल पूछा जा रहा है, इसके ऊपर आप दोस्तों क्लिक करेंगे। आपको जो भी आपके फोन में जीमेल होगा उसके साथ आप लिंक कर लीजिएगा। तो फिलहाल अभी देख सकते हैं ये ईमेल जो है वेरीफाई हो रहा है, हमें यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर ऐप के अंदर में लॉगिन करने के लिए हमें एम पिन सेट करना होगा। इस तरह से एम पिन सेट कर लीजिएगा। उसके बाद इनेबल कर लीजिएगा अपना फिंगरप्रिंट भी और नीचे से कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाता है फुल नेम, जो भी आपका पैन कार्ड में होगा, फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर डालिएगा और नीचे से कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा जो भी आप डिटेल दिए एक्यूरेट डिटेल दिए, करंट एड्रेस आप बताइएगा, कार्ड भी डिलीवरी जो होगा एक अच्छे से आप एड्रेस फिलअप करिएगा। बाद में आप यहाँ पर एड्रेस चेंज नहीं कर पाएंगे जिस तरह से इन्होंने यहाँ पर बताया है। ओके गोटिट के ऊपर क्लिक करिएगा। यहाँ पर जिस जहां भी आप एड्रेस पे कार्ड मंगाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर दोस्तों एड्रेस डालनी होगी, जिसमें कि यहाँ पर देख सकते हैं house number, flat number, area, colony, कुछ भी आप डाल सकते हो जो भी आपका होगा। लैंडमार्क में क्या है वो, पिन कोड, उसके बाद नीचे से कंफर्म। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पैन नंबर डालेंगे, री पैन एंटर करेंगे और उसके बाद नीचे से कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे और दोस्तों थोड़ा सा आप वेट कर लेंगे। दोस्तों आपने अब तक जो भी डिटेल यहाँ पर दिया है आपके आंखों के सामने आ जाएगा।
सिविल और एक्सपीरियंस के अंदर ये रिपोर्ट करेंगे। ये आपका जो है सिविल और एक्सपीरियंस के अंदर में रिपोर्ट करने के साथ ये डिटेल तो टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और पैन नंबर, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर आपको करेंट एरिया पिन कोड आपको इंटर कर देना है। कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमारे सिविल के अकॉर्डिंग अगर हमें लिमिट मिलती है तब तो ठीक है, मुझे एफडी करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो फिलहाल ये जो नंबर दिया गया है इस नंबर के बिहाफ पे अगर देखा जाए तो सिविल नहीं है, क्योंकि इन्होंने कभी भी लोन नहीं लिया, जिस कारण से कभी सिविल बूस्ट हुआ ही नहीं है। तो जो कोई भी लोन नहीं लेता है, कभी लोन नहीं लिया, वो माइनस वन में सिविल होता है, जिस कारण से यहाँ पर दोस्तों देखने को मिल रहा है कि जो नंबर आपने दिया है ये सिविल के अंदर में कोई भी चीजें मैच नहीं कर रहा है। तो खैर आप यहाँ पर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर दे सकते हैं और सिविल वेरिफिकेशन आप यहाँ पर कर सकते हैं। उस आधार पे आपका यहाँ पर लिमिट निकल के आती है, तो आपको बिना एफडी के बेस पे क्रेडिट लिमिट मिल जाती है। तो फिलहाल मेरे पास अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर नहीं है तो मैं यहाँ पर डालूंगा नहीं, क्योंकि मैं क्योंकि मुझे पता है कि इस नंबर पे इस प्रोफाइल के अंदर में कभी भी लोन के लिए आवेदन नहीं किया गया है, ना ही कभी लोन लिया गया है, जिस कारण से माइनस वन में सिविल स्कोर होता है। चलिए ट्राई अदर ऑप्शन के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर कुछ चीजें आपसे सवाल किया जाएगा तो आप यहाँ पर जवाब देंगे, फिर आगे बढ़ेंगे और नीचे से आपको दोस्तों कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आपकी सिविल स्कोर दोस्तों माइनस वन में होती है या फिर कभी आपने लोन अप्लाई नहीं किया है तो माइनस वन में सिविल स्कोर होते हैं। अगर आपने कभी भी लोन लिया है, समय से लोन की चुकता नहीं की है, तो वैसे में लंबे समय तक छोड़ देने के बाद आप डिफॉल्टर साबित हो सकते हैं, जिस कारण से आपको लोन की लिमिट नहीं मिलेगी। कई भी रीजन हो सकते हैं। तो अगर आपका ऐसा होता है कि आपको लिमिट नहीं मिलती है तो आप मिनिमम एफडी बेस के ऊपर क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। तो मैं इसी चीज को सोच के मैं ये आगे का प्रोसेस दोस्तों यहाँ पर कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। ट्राई अगेन के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस तरह से दोस्तों दोबारा ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर पता चलता है कि ये फेडरल बैंक की तरफ से क्रेडिट कार्ड इशू किए जाने वाले हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था जो कि एसबीएम बैंक से क्रेडिट कार्ड इशू किए गए थे। मैं बात कर रहा हूँ वन एफडी कार्ड के बारे में। एफडी करने पे मुझे एसबीएम बैंक की तरफ से कार्ड मिला था। तो आप यहाँ पर मिनिमम एफडी करने पे आपको मिलता है 7.1% का देख सकते हैं इंटरेस्ट, और 100% आप इस लिमिट का इस्तेमाल कभी भी कर सकते हैं। अगर आप इस लिमिट का इस्तेमाल करते हैं, ऑन टाइम पेमेंट करते हैं, तो आप सिविल को बहुत ही जल्दी सिविल को बूस्ट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इशू बाई देख सकते हैं फेडरल बैंक, यानी कि जो आपको कार्ड मिलेगा फेडरल बैंक की तरफ से ही मिलने वाली है इस बार। और मैंने जो किया जा रहा है वन कार्ड की तरफ से आपको एफडी कार्ड मिलेगी। चलिए नीचे से कंटिन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के साथ आप देख सकते हैं अप्रूवल क्रेडिट लिमिट, आप यहाँ पर मिनिमम पांच हजार रुपए एफडी कर सकते हैं। पांच हजार एफडी करने पे आपको दोस्तों यहाँ पर मिलता है हंड्रेड परसेंट क्रेडिट लिमिट, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर दोस्तों पांच हजार मिनिमम एफडी करते हैं तो आपको सिक्स पॉइंट एट का यहाँ पर देख सकते हैं एफडी पे इंटरेस्ट आपको मिल रहे हैं। टोटल आपका मैच्योरिटी फंड अमाउंट जो हो जाता है पांच हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए। ये एक साल का पूरा टेनोर रहेगा, एक साल के अंदर आप ब्रेक नहीं करिएगा, ब्रेक करते हैं तो कुछ पॉइंट कुछ रुपए आपके यहाँ पर कट जाएंगे। तो दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं इस बार चेंजिंग क्या किया गया। मिनिमम एफडी जो होता था लास्ट टाइम जो वीडियो में आपको बताया था दो हज़ार रुपए की मिनिमम एफडी करने के लिए कहा जाता था, लेकिन इस बार आपको यहाँ पर आप आंखों के सामने देखने को मिलेगा पांच हजार रुपए। पांच हजार रुपए यहाँ पर मिनिमम एफडी करने के लिए कहा जा रहा है। तो ऐसे में हम यहाँ पर मिनिमम एफडी नहीं करूंगा। दो हजार रुपए की मिनिमम एफडी होती तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर कर देता। यहाँ पर कई तरह के लेंडर की बात यहाँ पर दोस्तों निकल के आ जाती है। कोई बैंक की अगर हम बात करें तो अगर एसबीएम बैंक से होता तो डेफिनेटली वो दो हजार एफडी के रूप, अगर वो एसबीएम बैंक होता तो मिनिमम एफडी पे हमें क्रेडिट लिमिट ले सकते थे, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते थे एफडी बेस के ऊपर। लेकिन यहाँ पर फेडरल बैंक दिया हुआ है तो हो सकता है इनके तरफ से पाँच हज़ार रुपये की होगी लिमिट। मिनिमम पाँच हज़ार रुपये एफडी करने पे ही हमें आगे का लोन का इंटरेस्ट हमें मिल सकता है सिक्स पॉइंट एट परसेंट। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो तो ये प्रोसेस आगे कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इस वीडियो को यहाँ पर दोस्तों एंड करता हूँ, क्योंकि इसके ऊपर दोस्तों स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाया गया है। मिनिमम एफडी के ऊपर दो हज़ार रुपये मिनिमम एफडी के ऊपर आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर मिनिमम एफडी नहीं करने वाला, क्योंकि ये पाँच हज़ार बहुत ही हो चुके हैं। दो हज़ार रुपये होता तो मैं आपको डेफिनेटली आगे का प्रोसेस बताता। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको काफी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों अगर आप कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं कि वन कार्ड के जरिए से किस तरह से एफडी बेस के ऊपर क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, तो इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो दोस्तों बनाई है, डिस्क्रिप्शन पार्ट जरूर चेकआउट कर ले। आप यहाँ पर एफडी करके क्रेडिट कार्ड लीजिए, ऑन टाइम पेमेंट करिए और सिबिल आप बूस्ट कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है। अभी फिलहाल जो स्क्रीन के सामने देख रहे हैं ये है फेडरल बैंक से मिलने वाला क्रेडिट कार्ड। फिलहाल मैं यहाँ पर अप्लाई।